Hi guys and welcome to soniiworld. तो फ्रेंड, आज मैं आपको बताऊंगी कि मुलतानी मिट्टी आप अपने चेहरे पे कैसे लगाएं। हम सभी को पता है कि मुलतानी मिट्टी हमारे चेहरे को बहुत ही ज़्यादा गोरा बनाती है। साथ ही साथ अगर आपके स्किन पे ऑयल आ जाता है, ऑयली स्किन है, तो उनके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। और मुल्तानी मिट्टी हमारे स्किन को नेचुरली क्लीन भी करती है। जितने भी डर्ट होते हैं और ओपन पोर्स की प्रॉब्लम है उसे भी आपकी स्किन को टाइटन भी करती है। पर बहुत सारे लोगों को पता नहीं है कि हम कैसे मुल्तानी मिट्टी फेस पैक बना सकते हैं। वैसे तो हर स्किन टाइप के लिए अलग-अलग मुल्तानी मिट्टी फेस पैक बनाया जाता है, पर जो आज मैं आपके लिए होम रेमेडी लाई हूँ वो हर स्किन टाइप के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है मुल्तानी फेस पैक। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं कि मुल्तानी फेस पैक हम क्या कैसे बना सकते हैं और मुल्तानी मिट्टी में क्या मिलाएं जिससे कि हमारा चेहरा बेहद ही गोरा, निखरा और बेदाग हो जाए। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं friend video. So let's get started. तो फ्रेंड, हमने यहाँ पे फ्रेश एलोवेरा का लीफ लिया है, मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। इसके किनारे हम काट लेंगे और इसका जो हमारा एलोवेरा जेल है वो एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। तो फ्रेंड, मैंने एलोवेरा जेल निकाल लिया है, एक्सट्रैक्ट कर लिया है। आप चाहें तो एलोवेरा जेल निकाल के मिक्सी में चला लें ताकि हमें एक स्मूथ जेल मिल जाए। तो ये लगभग one tablespoon aloe vera gel है। तो फ्रेंड, यहाँ पे हमने लिया है वन टेबलस्पून मुल्तानी मिट्टी। फ्रेंड, यहाँ पे मैंने लिया है वन टेबलस्पून बनाना पल्प यानी कि केले का गूदा। मैंने केले को मैश कर लिया था अच्छे से। आप चाहें तो कोई भी फ्रूट पल्प डाल सकते हैं, जो भी आपके घर में फ्रूट पल्प हो, चाहे आपके पास सेब हो, आपके पास पपीता हो, या आप टमाटर का रस, आलू का रस भी डाल सकते हैं, आलू को पल्प भी डाल सकते हैं। कोई भी आप फ्रूट एंड वेजिटेबल पल्प डाल सकते हैं, रोज़ चेंज कर करके भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने बनाना लिया है। और फ्रेंड, हम इसमें डाल देंगे एलोवेरा जेल।
फ्रेंड, हमें इस मुल्तानी मिट्टी फेस पैक को अपने क्लीन फेस पे लगाना है। मोटा मोटा आपको फेस पैक अपने फेस के अपर डायरेक्शन में लगाना है। फ्रेंड, आप फ्रूट पल्प चेंज भी कर सकते हैं, जैसे कि मैंने यह बनाना लिया है, आप पपीता ले सकते हैं अगर आपके स्किन पे पिगमेंटेशन है। बनाना मैंने इसलिए लिया है क्योंकि सर्दियां हैं और बनाना हमारे स्किन को नेचुरली मॉइस्चराइज करता है, हाइड्रेट करता है। और मैंने इसमें डाला था एलोवेरा जेल। आप फ्रेश एलोवेरा जेल लेंगे तो आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। तो फ्रेंड, हमें बहुत ही अच्छे से ये फेस पैक अपने स्किन पे लगाना है। फिर हम इसे ड्राई होने देंगे। तो हम इस फेस पैक को सूखने देंगे। तो फ्रेंड, ये फेस पैक हमारा सूख चुका है। अब इसे रोज़ वाटर से या एलोवेरा जेल से थोड़ा सा हम गीला कर लेंगे ताकि हम अच्छे से मसाज कर पाएँ, हमारे स्टेप्स अच्छे से चलें। उसके बाद हम अपना फेस वॉश कर देंगे।
तो फ्रेंड, ये थी मेरी आज की वीडियो कि मुल्तानी मिट्टी हमारे चेहरे को कैसे गोरा निखरा और बेदाग बनाता है, कि मुल्तानी मिट्टी में ऐसा क्या मिलाएं जिससे कि हमारे चेहरे के काले दाग धब्बे भी रिमूव हो जाए और हमारे चेहरा बेहद गोरा निखरा और टाइट हो जाए। फ्रेंड, मैंने इसमें एलोवेरा जेल फ्रेश ही लेना है, अगर आप मार्केट वाला लेंगे तो आपको उसका इतना आधा इफेक्ट ही मिलेगा। मैंने इसमें बनाना मैश करा था, केला का मैंने गूदा लिया था। आप कोई भी फ्रूट पल्प अलग-अलग रोज़ आप लगाएंगे तो अलग-अलग आप फ्रूट पल्प चेंज करते रहें ताकि फ्रूट के जितने भी न्यूट्रिशन है वो आपकी स्किन को मिले। जैसे हमारी बॉडी को न्यूट्रिशन चाहिए होते हैं वैसे हमारी स्किन को भी न्यूट्रिशन चाहिए होते हैं। आप कोई भी फ्रूट या आप वेजिटेबल ले सकते हैं। लाइक मैंने आप, मैंने यहाँ पे बनाना लिया है, आप चाहे तो पपीता ले सकते हैं, आप ग्रेप्स ले सकते हैं, आप सेब का ले सेब को ग्रेट करके डाल सकते हैं या आप आलू को ग्रेट करके डाल सकते हैं, टमाटर, टमाटर डाल सकते हैं। कुछ भी आप इसमें बदल बदल के डालेंगे तो आपको स्किन को एसेंशियल न्यूट्रिशन मिलेंगे जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है स्किन को हेल्दी एंड ग्लोइंग बनाने के लिए। आप चाहें तो इस फेस पैक को तीन से चार दिन तक भी बना के स्टोर करके रख सकते हैं, रोज़ आप लगा सकते हैं। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आपके लिए तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, और अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप इसमें कोई भी ऑयल डाल लें, लाइक आप इसमें ऑलिव ऑयल डाल सकते हैं, आप इसमें हनी डाल सकते हैं। हनी बहुत सारे लोगों को सूट नहीं करता तो आप विटामिन ई की एक कैप्सूल या दो कैप्सूल भी डाल सकते हैं। आप चाहें तो इसमें लेमन जूस भी डाल सकते हैं, ये टोटली ऑप्शनल है। आप अपनी स्किन टाइप के अकॉर्डिंग इसे कस्टमाइज़ कर सकते हैं मुल्तानी मिट्टी फेस पैक को। अगर आपके फेस पे रेडनेस है, एलर्जीज हो जाती है आपके फेस पे और छोटे-छोटे दाने हैं तो आप इसमें आधा चम्मच चंदन घिस के भी डाल सकते हैं, या तो घिस के डालें या पाउडर आता है पाउडर डाल सकते हैं। सो I hope मेरी आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी कि मुल्तानी मिट्टी से कैसे अपने चेहरे को हम गोरा निखरा और बेदाग बना सकते हैं और चेहरा कैसे हम टाइट और यंग बना सकते हैं मुल्तानी मिट्टी से। सो, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो don't forget to subscribe my channel and press the bell icon ताकि मेरी वीडियो आप सबसे पहले देख पाएँ। मैं आपसे मिलती हूँ किसी नई होम रेमेडी, नए डीआईवाई या नए किसी स्किन केयर के साथ। Till then bye bye and stay healthy, stay beautiful. Bye bye.